दोस्तों नमस्कार, एक बार आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel RailTech पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं LHB coach के बारे में। दोस्तों LHB coach भारतीय रेलवे में चलाए जाने वाला सबसे अत्याधुनिक कोच है। वर्तमान में भारतीय रेलवे में लगभग सभी शताब्दी, राजधानी एक्सप्रेस एवं मेल एक्सप्रेस ट्रेनों में इस कोच का प्रयोग किया जा रहा है। तो दोस्तों आइए हम लोग जानते हैं एलएचबी का मतलब क्या होता है। एलएचबी का मतलब होता है लिंक हॉफमैन बुश। दोस्तों अब हम इसके Salient feature के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं। Length of coach over body, यानी कि कोच का जो लेंथ होता है बॉडी टू बॉडी इसका लेंथ होता है तेईस हज़ार पाँच सौ चालीस एम एम। अब है length of coach over head stock, यानी कि बफर से बफर इस कोच की जो लंबाई होती है वो होती है चौबीस हज़ार एम एम। अब है height of coach, LHB का जो कोच का हाइट होता है रेल लेवल से होता है चालीस सौ उनचालीस एम एम, यानी कि four thousand thirty nine M M. अब है विड्थ ऑफ the coach, यानी कि कोच की चौड़ाई, तो LHB coach की चौड़ाई होती है तीन हज़ार दो सौ चालीस एम एम। अब है height over compartment floor, compartment floor का जो हाइट होता है वो होता है एक हज़ार तीन सौ बीस एम एम। दोस्तों अब हम इसके मैक्सिमम स्पीड की बात करने जा रहे हैं। LHB coach का जो स्पीड होता है वो होता है 160 किलोमीटर प्रति घंटा, यानी कि 160 किलोमीटर पर आवर। लेकिन LHB coach का जो टेस्टेड स्पीड है इंडिया में वो है 180 किलोमीटर पर आवर, और कुछ मॉडिफिकेशन करने के बाद इसको 2200 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से चलाया जा सकता है। अब है राइडिंग इंडेक्स। दोस्तों जिस व्हीकल का राइडिंग इंडेक्स जितना कम होता है वो पैसेंजर के लिए उतना ही ज़्यादा कंफर्टेबल होता है। तो LHB coach का जो राइडिंग इंडेक्स होता है वो 2.5 होता है, लेकिन ये 2.5 से 2.75 के बीच का इसका रेंज है। अब है LHB coach कॉस्ट। एक LHB coach को बनाने में कितना खर्च होता है, तो एक LHB coach का कीमत होता है डेढ़ से दो करोड़, लेकिन अगर वो पावर कार है तो पावर कार का कॉस्ट होता है तीन करोड़। अब है ब्रेकिंग डिस्टेंस। दोस्तों LHB coach से लगी हुई कोई गाड़ी अगर 160 किलोमीटर प्रति घंटा के स्पीड से चल रही है तो उसका ब्रेकिंग डिस्टेंस होगा 1200 मीटर, यानी कि 1.2 किलोमीटर। अब है डैम्पर्स। डैम्पर्स दोस्तों जिस प्रकार से आईसीएफ कोच में हाइड्रोलिक शॉक एब्जॉर्बर का प्रयोग किया जाता है उसी प्रकार से LHB coach में डैम्पर्स का प्रयोग किया गया है। तो LHB coach का जो सस्पेंशन सिस्टम होता है वो आईसीएफ कोच की तुलना में बेहतर होता है, इसीलिए इसका राइडिंग इंडेक्स कम होता है और यात्रियों को भी ज़्यादा कंफर्ट का अनुभव होता है। तो आइए हम जानते हैं कि इसके एक बॉगी में डैम्पर्स की संख्या कितनी होती है और ये किस किस प्रकार के होते हैं।
दोस्तों, इसके एक बॉगी में चार तरह के डैम्पर लगे होते हैं। सबसे पहला होता है प्राइमरी डैम्पर्स। प्राइमरी डैम्पर्स की संख्या होती है फोर नंबर्स। उसके बाद है सेकेंडरी डैम्पर्स। सेकेंडरी डैम्पर्स की संख्या होती है टू नंबर्स। उसके बाद है यो डैम्पर्स। यो डैम्पर्स की संख्या होती है टू नंबर्स। और लेटरल डैम्पर, लेटरल डैम्पर की संख्या होती है वन नंबर्स, वन नंबर। तो इसी प्रकार कुल मिला के नाइन डैम्पर्स हुए। अब हम आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, LHB coach में जो बफर का प्रयोग किया जाता है उसको हम लोग सीबीसी बफर बोलते हैं, यानी कि सेंट्रल बफर कपलर। तो मैक्सिमम सीबीसी हाइट जो होता है टेयर कंडीशन में वो होता है 1105 mm और minimum CBC height tear condition में होता है 1090 mm और minimum CBC height loaded condition, यानी कोच जब लोड कंडीशन में हो तो मिनिमम सीबीसी हाइट इसका होगा 1030 mm। अब है CBC gathering range. CBC gathering range horizontal होता है प्लस माइनस 110 mm और सीबीसी गैदरिंग रेंज वर्टिकल होता है प्लस माइनस 90 mm। अब है height of CBC supporting device. CBC supporting device का जो हाइट होता है वन वो होता है 187.5 mm। अब है थिकनेस ऑफ ब्रेक पैड। दोस्तों, इसके एलएचबी में जो ब्रेक पैड लगे होते हैं उसका थिकनेस होता है 35 mm और मिनिमम थिकनेस इसका होता है ब्रेक पैड का 7 mm। उसके बाद है number of brake cylinder. LHB coach में कुल मिला के आठ ब्रेक सिलेंडर लगे होते हैं, यानी कि इसके हर एक एक्सल पर दो ब्रेक सिलेंडर लगे होते हैं। इस प्रकार एक कोच में आठ ब्रेक सिलेंडर लगे होते हैं। अब है बेयरिंग टाइप। एलएचबी में जो बेयरिंग लगे होते हैं वो होते हैं सीटीआरबी टाइप के, यानी कि कार्टेज टेपर रोलर बेयरिंग। अब है न्यू व्हील डायमीटर, यानी LHB coach के नए व्हील का जो डाया होता है वो होता है 915 mm और कंडमिंग व्हील डाया होता है इसका 855 mm, यानी कि इससे कम के डाया के व्हील को हम लोग कंडम कर देते हैं। अब हम LHB coach के बॉगी के कुछ फीचर के बारे में बात करने जा रहे हैं। आप लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, व्हील बेस, व्हील बेस क्या होता है? तो व्हील बेस होता है किसी एक ही बॉगी के एक ही साइड के एक्सल के बीच का डिस्टेंस, उसी को हम लोग व्हील बेस बोलते हैं। तो LHB coach का जो व्हील बेस होता है वो होता है 2560 mm। दोस्तों, किसी भी व्हीकल का जिसका व्हील बेस जितना ही कम होता है वो कर्व को उतना ही आसानी से निगोशिएट कर पाता है। तो LHB coach का जो व्हील बेस होता है वो आईसीएफ की तुलना में कम होता है। अब है डिस्टेंस बिटवीन। दोस्तों, आप लोगों को बता दें कि एलएचबी में जो बॉगी का प्रयोग किया जाता है उसको हम लोग फिएट बॉगी बोलते हैं। अब हम डिस्टेंस बिटवीन व्हील, व्हील के बीच की दूरी को ही हम लोग व्हील गेज भी बोलते हैं। तो एलएचबी में व्हील गेज होता है 1600 प्लस माइनस वन एम एम। अब है maximum distance between inner wheel. LHB bogie के इनर व्हील के बीच का जो डिस्टेंस होता है वो होता है बारह हज़ार तीन सौ चालीस एम एम। अब है distance between centre pivot of two bogie. LHB coach के दो बॉगी के बीच के सेंटर पिवोट के बीच का जो डिस्टेंस होता है वो होता है fourteen thousand nine hundred M M। अब है एक्सल डायमीटर। LHB coach का जो एक्सल होता है उसका डायमीटर होता है 170 एम एम। अब है बोगी लेंथ और बोगी विड्थ, यानी कि बोगी की लंबाई और बोगी की चौड़ाई। तो एलएचबी के बोगी की लंबाई होती है तीन हज़ार पाँच सौ चौंतीस एम एम, यानी कि पैंतीस सौ चौंतीस एम एम, और बोगी की चौड़ाई होती है तीन हज़ार तीस एम एम, यानी कि तीस सौ तीस एम एम। दोस्तों अब हम बात करने जा रहे हैं कि एलएचबी बोगी का वेट कितना होता है। तो इसका जो वजन होता है, वेट होता है, वो होता है सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड के जी, यानी कि सिक्स पॉइंट थ्री टन। तो यही था एलएचबी के बारे में जानकारी। दोस्तों अब अभी तक आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल RAIL TECH को जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम लोग रेल के विभागीय परीक्षाओं से संबंधित जो इम्पोर्टेंट जानकारी है अपने वीडियो में लेकर आते रहते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें और जो बेल आइकन है उसको ज़रूर दबा दें ताकि हम लोग जो भी वीडियो इस पर डालेंगे उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और अगर दोस्तों इस वीडियो में आप लोगों को कोई अभी भी कोई डाउट हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा, हम लोग इसका आंसर देने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।